C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 3, Sankhayon ke sath khelna. पृष्ठ 61। प्रश्नावली 3.3। 1। विभाज्यता की जांच के नियमों का प्रयोग करते हुए पता कीजिए कि निम्नलिखित संख्याओं में से कौन सी संख्याएं 2 से विभाज्य हैं, 3 से विभाज्य हैं, 4 से विभाज्य हैं, 5 से विभाज्य हैं, 6 से विभाज्य हैं, 8 से विभाज्य हैं, 9 से विभाज्य हैं, 10 से विभाज्य हैं या 11 से विभाज्य हैं। हाँ या नहीं कहिए। सारणी दी गई है। स्तंभ 1 में है संख्याएं, स्तंभ 2 बताएगा विभाज्य है 2 से, 3 से, 4 से, 5 से, 6 से, 8 से, 9 से, 10 से या 11 से। पहली संख्या है 128। 2 से हाँ, 3 से नहीं, 4 से हाँ, 5 से नहीं, 6 से नहीं, 8 से हाँ, 9 से नहीं, 10 से नहीं, 11 से नहीं। बाकी संख्याओं के लिए अपने उत्तर हाँ या नहीं लिखिए। संख्याएं हैं 990, 1586, 275, 6686, 6,39,210, 4,29,714, 2856, 3060, 4,06,839। 2। विभाज्यता की जांच के नियमों द्वारा ज्ञात कीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएं 4 से विभाज्य हैं और कौन सी 8 से विभाज्य हैं। ए 572, बी 7,26,382, सी 5500, डी 6000, ई 12159, एफ 14560, जी 21084, एच 3,17,95,072, आई 1700, जे 2150। 3। विभाज्यता की जांच के नियमों द्वारा ज्ञात कीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएं 6 से विभाज्य हैं। ए 2,97,144, बी 1258, सी 4335, डी 61,233, ई 9,01,352।
एफ चार लाख अड़तीस हजार सात सौ पचास, जी सत्रह लाख नब्बे हजार एक सौ चौरासी, एच बारह हजार पाँच सौ तिरासी, आई छह लाख उनतालीस हजार दो सौ दस, जे सत्रह हजार आठ सौ बावन। चार। विभाज्यता की जांच के नियमों द्वारा ज्ञात कीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएं ग्यारह से विभाज्य हैं। ए पाँच हजार चार सौ पैंतालीस, बी दस हजार आठ सौ चौबीस, सी इकहत्तर लाख अड़तीस हजार नौ सौ पैंसठ, डी सात करोड़ एक लाख उनहत्तर हजार तीन सौ आठ, ई एक करोड़ एक, एफ नौ लाख एक हजार एक सौ तिरपन। पृष्ठ बासठ। पाँच। निम्नलिखित में रिक्त स्थानों में सबसे छोटा अंक तथा सबसे बड़ा अंक लिखिए जिससे संख्या तीन से विभाज्य हो। ए डैश छह सात दो चार, बी चार सात छह पाँच डैश दो। छह। निम्नलिखित में रिक्त स्थानों में ऐसा अंक लिखिए ताकि संख्या ग्यारह से विभाज्य हो। ए नौ दो डैश तीन आठ नौ, बी आठ डैश नौ चार आठ चार। तीन दशमलव पाँच। सार्वगुणनखंड और सार्वगुणज। कुछ संख्याओं के युग्मों के गुणनखंडों को देखिए। ए चार और अठारह के Gunankhand क्या हैं? चार के Gunankhand हैं एक, दो और चार। अठारह के Gunankhand हैं एक, दो, तीन, छह, नौ और अठारह। दोनों संख्याओं चार और अठारह के Gunankhand एक और दो हैं, अथवा ये चार और अठारह के उभयनिष्ठ या सार्वगुणनखंड यानी कॉमन फैक्टर्स हैं। प्रयास कीजिए। निम्न युग्मों के उभयनिष्ठ या सार्वगुणनखंड क्या हैं? ए आठ बीस, बी नौ पंद्रह, बी चार और पंद्रह के सार्वगुणनखंड क्या हैं? इन दोनों संख्याओं में केवल एक ही सार्वगुणनखंड हैं। सात और सोलह के सार्वगुणनखंड क्या हैं? दो संख्याएं जिनमें केवल एक ही सार्वगुणनखंड होता है, सह Abhajya संख्याएं यानी को प्राइम नंबर्स कहलाती हैं। चार और पंद्रह सह Abhajya संख्याएं हैं।
क्या सात और पंद्रह, बारह और उनचास, अठारह और तेईस सह अभाज्य संख्याएँ हैं? सी, क्या हम चार, बारह और सोलह के सार्वगुणनखंड ज्ञात कर सकते हैं? चार के Gunankhand एक, दो और चार हैं। बारह के Gunankhand एक, दो, तीन, चार, छह और बारह हैं। सोलह के Gunankhand एक, दो, चार, आठ और सोलह हैं। स्पष्टतः चार, बारह और सोलह के सार्वगुणनखंड एक, दो और चार हैं। निम्न के सार्वगुणनखंड ज्ञात कीजिए। ए, आठ, बारह, बीस। बी, नौ, पंद्रह, इक्कीस। आइए अब एक से अधिक संख्याओं के गुणजों को एक साथ लेकर देखें। ए, चार और छह के Gunaj क्या हैं? चार के Gunaj हैं चार, आठ, बारह, सोलह, बीस, चौबीस इत्यादि। कुछ और Gunaj लिखिए। छह के Gunaj हैं छह, बारह, अठारह, चौबीस, तीस, छत्तीस इत्यादि। कुछ और Gunaj लिखिए। इनमें से क्या कुछ और ऐसी संख्याएँ हैं जो दोनों सूचियों में आ रही हैं? हम देखते हैं कि बारह, चौबीस, छत्तीस इत्यादि चार और छह दोनों के Gunaj हैं। क्या आप ऐसे कुछ और Gunaj लिख सकते हैं? ये चार और छह के उभयनिष्ठ या सार्वगुणज यानी कॉमन मल्टीपल्स कहलाते हैं। पृष्ठ तिरसठ। बी, तीन, पाँच और छह के सार्वगुणज ज्ञात कीजिए। तीन के Gunaj तीन, छह, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह, इक्कीस, चौबीस, सत्ताईस, तीस, तैंतीस इत्यादि हैं। पाँच के Gunaj पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस इत्यादि हैं। छह के Gunaj छह, बारह, अठारह, चौबीस, तीस इत्यादि हैं। तीन, पाँच और छह के सार्वगुणज तीस, साठ, नब्बे इत्यादि हैं। तीन, पाँच और छह के कुछ और सार्वगुणज लिखिए। उदाहरण पाँच, पिछहत्तर, साठ और दो सौ दस के सार्वगुणनखंड ज्ञात कीजिए। हल, पिछहत्तर के Gunankhand एक, तीन, पाँच, पंद्रह, पच्चीस और पिछहत्तर हैं। साठ के Gunankhand एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, दस, बारह, पंद्रह, तीस और साठ हैं।
दो सौ दस के Gunankhand एक, दो, तीन, पाँच, छः, सात, दस, चौदह, पंद्रह, इक्कीस, तीस, पैंतीस, बयालीस, सत्तर, एक सौ पाँच और दो सौ दस हैं। इस प्रकार पिछहत्तर, साठ और दो सौ दस के सार्वगुणनखंड एक, तीन, पाँच और पंद्रह हैं। उदाहरण छह, तीन, चार और नौ के सार्वगुणज ज्ञात कीजिए। हल, तीन के Gunaj तीन, छह, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह, इक्कीस, चौबीस, सत्ताईस, तीस, तैंतीस, छत्तीस, उनतालीस, बयालीस, पैंतालीस, अड़तालीस इत्यादि हैं। चार के Gunaj चार, आठ, बारह, सोलह, बीस, चौबीस, अट्ठाईस, बत्तीस, छत्तीस, चालीस, चवालीस, अड़तालीस इत्यादि हैं। नौ के Gunaj नौ, अठारह, सत्ताईस, छत्तीस, पैंतालीस, चौवन, तिरसठ, बहत्तर, इक्यासी इत्यादि हैं। स्पष्टतः तीन, चार और नौ के सार्वगुणज छत्तीस, बहत्तर, एक सौ आठ इत्यादि हैं। प्रश्नावली तीन दशमलव चार। एक, निम्न के सार्वगुणनखंड ज्ञात कीजिए। ए, बीस और अट्ठाईस, बी, पंद्रह और पच्चीस, सी, पैंतीस और पचास, डी, छप्पन और एक सौ बीस। दो, निम्न के सार्वगुणनखंड ज्ञात कीजिए। ए, चार, आठ और बारह, बी, पाँच, पंद्रह और पच्चीस। तीन, निम्न के प्रथम तीन सार्वगुणज ज्ञात कीजिए। ए, छह और आठ, बी, बारह और अठारह। चार, सौ से छोटी ऐसी सभी संख्याएँ लिखिए जो तीन और चार के सार्वगुणज हैं। पाँच, निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएँ सह अभाज्य हैं? ए, अठारह और पैंतीस, बी, पंद्रह और सैंतीस, सी, तीस और चार सौ पंद्रह, डी, सत्रह और अड़सठ, ई, दो सौ सोलह और दो सौ पंद्रह, एफ, इक्यासी और सोलह। छह, एक संख्या पाँच और बारह दोनों से विभाज्य है। किस अन्य संख्या से यह संख्या सदैव विभाजित होगी? सात, एक संख्या बारह से विभाज्य है और कौन सी संख्याएँ हैं जिनसे यह संख्या विभाज्य होगी? पृष्ठ चौसठ। तीन दशमलव छह, विभाज्यता के कुछ और नियम। आइए संख्याओं की विभाज्यता के कुछ और नियमों को देखें।
एक, क्या आप 18 का एक Gunankhand बता सकते हैं? यह 9 है। 9 के एक Gunankhand को लिखिए। यह 3 है। क्या संख्या 18 का एक Gunankhand 3 है? हाँ, यह है। 18 का कोई अन्य Gunankhand बताइए। यह 6 है। 6 का एक Gunankhand बताइए। यह 2 है। यह 18 का भी एक Gunankhand है, अर्थात 18 को विभाजित करता है। इसकी जांच 18 के अन्य गुणनखंडों के लिए भी कीजिए। यही प्रक्रिया 24 के लिए भी कीजिए। यह 8 से विभाज्य है। साथ ही 24 संख्या 8 के सभी गुणनखंडों 1, 2, 4 और 8 से भी विभाज्य है। इसलिए हम कह सकते हैं कि यदि कोई संख्या एक संख्या से विभाज्य है तो वह संख्या इस संख्या के प्रत्येक Gunankhand से भी विभाज्य होगी। दो, संख्या 80 संख्याओं 4 और 5 दोनों से विभाज्य है। यह 4 गुणा 5 बराबर 20 से भी विभाज्य है तथा 4 और 5 सह Abhajya संख्याएं हैं। इसी प्रकार 60 सह Abhajya संख्याओं 3 और 5 से विभाज्य है। 60 गुणनफल 3 गुणा 5 बराबर 15 से भी विभाज्य है। इसलिए हम कह सकते हैं कि यदि कोई संख्या दो सह Abhajya संख्याओं से विभाज्य हो तो वह उनके गुणनफल से भी विभाज्य होती है। तीन, दोनों संख्याएं 16 और 20 संख्या 4 से विभाज्य हैं। संख्या 16 जमा 20 बराबर 36 भी 4 से विभाज्य है। इसकी जांच संख्याओं के कुछ और युग्म लेकर कीजिए। 16 और 20 के अन्य उभयनिष्ठ गुणनखंडों के लिए भी इसकी जांच कीजिए। इस प्रकार यदि दी हुई दो संख्याएं किसी संख्या से विभाज्य हों तो इन संख्याओं का योग भी उस संख्या से विभाज्य होगा। चार, दोनों संख्याएं 35 और 20 संख्या 5 से विभाज्य हैं। क्या इनका अंतर 35 घटा 20 बराबर 15 भी 5 से विभाज्य है? इसकी जांच संख्याओं के ऐसे कुछ अन्य युग्म लेकर भी कीजिए। इस प्रकार यदि दी हुई दो संख्याएं किसी संख्या से विभाज्य हों तो इन संख्याओं का अंतर भी उस संख्या से विभाज्य होगा। दो संख्याओं के अन्य युग्म लेकर उपर्युक्त दिए गए चारों नियमों की जांच कीजिए।
तीन दशमलव सात Abhajya Gunankhand. यदि किसी संख्या को उसके गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जाए तो हम कहते हैं कि हमने उस संख्या को गुणनखंडित यानी फैक्टराइज्ड कर लिया है अथवा उसके Gunankhand कर लिए हैं। इस प्रकार जब हम 24 बराबर तीन गुणा आठ लिखते हैं तो हम कहते हैं कि हमने 24 के Gunankhand कर लिए हैं। यह 24 के गुणनखंडों में से एक गुणनखंडन है। इसके अन्य गुणनखंडन निम्न हैं। पृष्ठ पैंसठ। चौबीस बराबर दो गुणा बारह बराबर दो गुणा दो गुणा छह बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन। चौबीस बराबर चार गुणा छह बराबर दो गुणा दो गुणा छह बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन। चौबीस बराबर तीन गुणा आठ बराबर तीन गुणा दो गुणा दो गुणा दो बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन। चौबीस के उपरोक्त सभी गुणनखंडों में अंत में हम एक ही गुणनखंडन दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन पर पहुंचते हैं। इस गुणनखंडन में केवल दो और तीन ही Gunankhand हैं और ये अभाज्य संख्याएं हैं। किसी संख्या का इस प्रकार का गुणनखंडन Abhajya Gunankhand यानी प्राइम फैक्टराइजेशन कहलाता है। आइए इसकी जांच संख्या 36 से करें। संख्या 36 दो गुणा अठारह बराबर दो गुणा दो गुणा नौ बराबर दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। छत्तीस बराबर तीन गुणा बारह बराबर तीन गुणा तीन गुणा चार बराबर तीन गुणा तीन गुणा दो गुणा दो बराबर दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। छत्तीस बराबर चार गुणा नौ बराबर दो गुणा दो गुणा नौ बराबर दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। छत्तीस बराबर छह गुणा छह बराबर दो गुणा तीन गुणा छह बराबर दो गुणा तीन गुणा दो गुणा तीन बराबर दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन। छत्तीस का Abhajya Gunankhand दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन है। यह छत्तीस का केवल एक ही अभाज्य Gunankhand है। प्रयास कीजिए। सोलह, अट्ठाईस और अड़तीस के अभाज्य Gunankhand लिखिए। इन्हें कीजिए। Gunankhand वृक्ष यानी फैक्टर ट्री।
कोई संख्या चुनिए और उसे लिखिए। नब्बे। इसका कोई Gunankhand युग्म सोचिए, जैसे नब्बे बराबर पंद्रह गुणा छह। अब पंद्रह के एक Gunankhand युग्म को सोचिए, जैसे पंद्रह बराबर तीन गुणा पाँच। नब्बे बराबर दस गुणा नौ, दस बराबर दो गुणा पाँच। छह के Gunankhand युग्म लिखिए। नब्बे बराबर पंद्रह गुणा छह, पंद्रह बराबर तीन गुणा पाँच, छह बराबर दो गुणा तीन। पृष्ठ छियासठ। ऐसा ही निम्न संख्याएँ लेकर कीजिए। ए आठ, बी बारह है। उदाहरण सात। नौ सौ अस्सी का अभाज्य गुणन खंडन ज्ञात कीजिए। हल। हम ऐसा निम्न प्रकार करते हैं। हम संख्या 980 को दो, तीन, पाँच, सात इत्यादि से इसी क्रम में बार बार भाग देते हैं। यह प्रक्रिया हम तब तक जारी रखते हैं जब तक के भागफल इनसे विभाजित होता रहे। नौ सौ अस्सी भाग दो, चार सौ नब्बे, भाग दो दो सौ पैंतालीस, भाग पाँच, उनचास, भाग सात सात, भाग सात, एक। इस प्रकार नौ सौ अस्सी का अभाज्य गुणन खंडन है। नौ सौ अस्सी बराबर दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा सात गुणा सात। अभी आप सुन रहे थे कक्षा-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.